हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल तो आज हम देखने वाले हैं सीके इडिटर के बारे में तो यह दिया आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दू कि सीके इडिटर एक एसा इडिटर है जिसकी मदद से हम किसी भी चीज को इडिट कर सकते हैं या फिर हम जो टैक्स है इमेज़े इसको हम इडिट करके उसका सोर्सकोड ले सकते हैं ही ने का employee होगा या फिर जो भी आपका blogger होगा वो blog लिख सकता है तो यहां पर हम इसको कैसे use कर सकते हैं और कैसे implement कर सकते हैं अपने projects में तो यहां पर मैं आपको basically HTML CSS के थूरू ही बताने वाला हूं कि आपको किसे इसको implement करना है यहां पर आपको guidelines पर लेके चला जाता हो तो यहां पर क्या है कि हमको edited due मिलता है तो हम को copy कर लीको और कशोर्व आपको simply मैं यह आपको code में इसको paste कर देता हो फिर बएसिक हीमों इस इसलिए बता रहा हूं कि आपको किसी भी project में जिसको implement करने के लिए आपको यही चीज़े करनी है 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 करने खरे हो आपको तीनोंचीज़ ही छिज़े करनी है यहाँ पर कपी करने के बाद हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीते हैं और यहाँ पर जो CSS का कोड है वह भी हम यहाँ ओप कपी कर लेते हैं और copy करने के बाद हम यहां पर paste कर देता है जैसी हम paste करते हैं यहां पर आप देखें कि हमारे पास हम जैसी इस फाइल को refresh करते हैं तो हमारे पास एक इडिटर आजाएगा तो इसी को हम कहते हैं निके इडिटर यहाँ पर हमको टेक्स बोल्ड करना है या फिर घुट भी करना है तो हम यहाँ पर कर सकते तो यह सारी चीज है इसमें कर सकते हैं हम टैबल चीए हम टैबल बना सकते हैं इसमें कॉलम्स बना सकते तो यह हमारा है फ्री वर्जन यहां पर हम है डिटर है यह पर पर वेबसाइड पर हैं तो यहाँ पर क्या है कि हमको photos यहाँ पर responsiveness यहाँ पर source code word PDF यह सारी जीज़े जो हमको additional मिलती है वो हमको मिलती है pad version में है इसके लिए आपको इसको by करना होगा तो यहाँ पर हमने देखा कि हमको HTML में यह करना है editor तो हमको यहाँ पर simply हमको यह तीन लाइन का चाल लाइन का code लिखना होता है तो मैं आपको जूम करके बता जाता हूं बट अब mainly problem के होती है जैसे कि मैं Laravel यूज करता हूं तो अब मैं Laravel यूज करता हूं तो मेरा यह जो data है वो आगे से हो भी होना चाहिए inner database तो क्या करेंगे हम तो यहाँ पर हमें HTML form बना देता हूं simply way में और यहाँ पर मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पर मैंने HTML लिख ल जाता हूं तो टेक्स एरिया करता है कि अपर अपन हरकुछ भी लिख सकते है तो वह हमारा जाके save हो जाता है हरकुछ का मिन्स है कि हमारा जो input type होता है जो की होता है specific जैसे number हो गया text हो गया या फिर range हो गया यह सरी जीश है पर text area के अंदर आप content लिख सकते है तो जितना भ इसको form के अंदर ले लेंगे तो यहां पर form ले लेते हैं और यहां पर action देंगे तो यहां पर हमारा जो डाटा है वह आगे save हो जाएगा तो हमने यहां पर action दे दिया और यहां पर हम सेम पेज़ इसको relate कराएंगे क्योंकि अभी हमादा save नहीं करा रहे है मैं आपको एक process بت कर रहा हूँ जिसकी मदद से कि आप अपने प्रोजेक्ट में इसको सिंपल वे में इंटिग्रेट कर पाऊ और यहां पर मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूं तो यहां पर क्या होगा कि हमारा जो टैक्स एडिटर है उसके ऊपर यह और राइट कर देगा से के डिटर को और यह सेव करना चाहता हूं तो एक्चुल में मेरा जो सोर्स कोड बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा तो यह जो सोर्स कोड है वह ही पूरा का पूरा डाटबेस में जाके सेव होगा और यहीं मैं किसी भी पेज के ऊपर रेंडर कराता हूं यह सोर्स कोड को तो वो मेरा आउ मिलते हैं थैंक यू फ्रेंट्स वोच माई वीडियो